नमस्कार दोटों, आज मैं बता हुआ कि online SBI में अगर आप अपना password भूल जाते हैं तो उसको reset कराने के लिए किस तरीके से application form आप SBI की branch में submit करेंगे और उसको fill up करने का तरीक application form फिलब करने के पहले आपके पास कुछ चीज होने चाहिए आधार का reference नंबर अगर online SBI में कोई reference नंबर अप्लिकेशन को यह सब होने के बाद करा application form बढ़ सकते हैं अब देखिए application form कैसे बनना उसको लाइप नमस्कार दोस्तों तो मैं आज आपको बताता हूं कि customer form customer request form कैस सबसे पहले अपन को आज की date लिखना है यह जब भी आप form किसी भी जगह बरवाने चाहों तो सबसे पहले उस दिन की date लिखना है आपको अज़िए उसके बाद आता है यहां पर customer नाम जो भी इस form को जमा करवाने जा रहे हैं तो उस customer का यहां पर नाम बता है जैसे मेरा नाम यह पाल म एच जी उप लिए उसके बाद आपका अकाउंट से जुड़ा हुआ नंबर होना चाहिए जिसे हैं यहां पर यहां में लिक रहा है मुबाइल नंबर तो यहां पर आपको जिड़ी हो जो भी आपके नंबर जो आकाउंट नंबर से जुड़ी होए है उस रही हो नंबर यहां पर लिकना है मेरे पर भी रहा है जैसे मेरी ब्रांच नाम जैसे मेरी एस भी हैं है कि यह कहां पर पढ़ती है यह पढ़ती है स्यूगन हरा था आइब आपकी प्रोब्लम है जैसे मेरे इंटरनेट बैंकिंग सर्विस है और इसमें प्रोबिलम में तो पहले आपको रिक्वेस्ट में प्लिक करना है जैसे और आपकी जैसे आई एंडी प्रोफाइल पास्वर्ड जिसे यह आपको चेंज करवाने तो यहां पर यहां पर क्लिक करना पड़ेगा एक क्लिक किया उसके बाद आपको यहां पर नाम आ जाता है यह नाम लिखने के बाद यह आपको आपको इसके नीचे जस्ट आदार कार्ड लगवाना है और आदार कार्ड लगवाने के बाद यह आपको देग में जाके संबिट करवाना है तो आपको पसंद आए होगा मेरे फूम बढ़ना तो ठीक है दोस्तों थेंक्यू मेरे चैनल को सब्सक्राइब पर इंशेर करें अपने वाट्सप गूरूप पर थेंक्यू थेंक्यू सो मच तो फ्रेंट्स मुझे आपको मेरा वीडियो पसंद आए होगा प्लीज मेरा वी तो फार टाःओ तो अपने कि यह उख सब्सक्राइब तो नहीं से सब्सक्राइब कर दो का मच खने कि अंस दो होगा मारे पर थेंक्यू तो को थेंक्यू गूर्च कंवेशना ड्रेंट्स प्लीज मेरे लिए घुशतों आपक्या ठाष्ट सें होगा तो प्टों आपक्यू